यूट्यूब चैनल Nursing Gyan पे। देखिए फर्स्ट ईयर का जो है आज हम लेकर आए हैं बिहेवियर साइंस, ठीक। आज हम लोग बिहेवियर साइंस के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी किए हुए, ठीक है। पहला क्वेश्चन है आपके सामने, देखिए यहाँ पे साइकोलॉजी और एक्सप्लेन Scopes of Psychology, मतलब आपसे 10 नंबर में क्वेश्चन पूछता है कि साइकोलॉजी क्या होता है और साइकोलॉजी का कौन-कौन से क्षेत्र है बताइए, ठीक है ना। तो देखिए ये जो क्षेत्र है साइकोलॉजी का, चलिए जो है हम लोग यहाँ पे देखने का प्रयास करते हैं, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे आप लोग देखिए कि जो साइकोलॉजी का जो स्कोप है उससे पहले आप लोग जानिए कि साइकोलॉजी मनोविज्ञान होता क्या है। तो देखिए अरस्तु ने कहा कि मनोविज्ञान मन का विज्ञान है, मतलब मनोविज्ञान व्यवहार का विज्ञान है, ठीक है ना, यह अरस्तु ने कहा। वाटसन ने कहा कि मनोविज्ञान मानव व्यवहार का सकारात्मक विज्ञान है, समझ गए ना। अरस्तु ने कहा कि मनोविज्ञान मन यानी व्यवहार का विज्ञान है, और वाटसन ने सिर्फ इसमें क्या जोड़ दिया कि सकारात्मक विज्ञान है, यानी मनोविज्ञान मानव व्यवहार का सकारात्मक विज्ञान है, ये वाटसन ने जोड़ दिया, ठीक है। पिल्सबरी ने क्या कहा, पिल्सबरी के अनुसार कि मनोविज्ञान मानव व्यवहार का विज्ञान है, मतलब माइनर माइनर डिफरेंस है सब में, ठीक है ना। यहाँ पे पिल्सबरी ने कहा कि मनोविज्ञान जो है मानव बिहेवियर का, मानव व्यवहार का एक विज्ञान है, ठीक है। और इसी में अगर मानव व्यवहार का सकारात्मक विज्ञान है, सकारात्मक जोड़ देंगे तो वाटसन हो जाएगा, और सीधा अगर अरस्तु बोलेंगे तो अरस्तु ने सीधा कहा कि मनोविज्ञान मन का विज्ञान है, मतलब व्यवहार का विज्ञान है, ठीक है। तो ये आपका हो गया डिफिनीशन जो कि अलग-अलग साइकोलॉजिस्ट ने बताया था। अब चलिए हम लोग मनोविज्ञान का विभिन्न क्षेत्रों को देखते हैं। देखिए मैं बार-बार आप लोगों को कहता हूं कि मनोविज्ञान एक क्या है, आपका एक अध्ययन जो है, एक अध्ययन सामग्री का क्षेत्र है। अब ये मनोविज्ञान के सहायता से विभिन्न क्षेत्रों में जो है, विभिन्न चीज़ों में जो है एक दूसरे को कोऑर्डिनेट बनाने के, एक दूसरे के व्यवहार को समझने, एक दूसरे को शारीरिक संरचना, एक दूसरे के चाल ढाल, एक दूसरे के मन की बातों को समझने का एक जो है यह मदद करता है, जिसका अलग-अलग क्षेत्रों में अलग-अलग उपयोग है, ठीक है। तो चलिए हम इसके क्षेत्रों को देखते हैं कौन-कौन से क्षेत्र है जहाँ पे इसका उपयोग होता है। पहला है सामान्य मनोविज्ञान, जनरल साइकोलॉजी। जनरल साइकोलॉजी का मतलब होता है कि इसमें जो अध्ययन किया जाता है तो यह समान जो मनोविज्ञान है, ये मनोविज्ञान प्राणियों के समान व्यवहारों का साधारण परिस्थितियों में अध्ययन करता है, ठीक है। यह मनोविज्ञान के समान सिद्धांतों और मौलिक नियमों का अध्ययन करता है। इसमें जो है समान व्यक्ति के मानसिक जीवन से संबंधित संवेदना, प्रेरणा, स्मृति, संवेग, कल्पना, चिंता, सीखना, व्यक्तित्व, कुंठा, इस प्रकार के विभिन्न प्रकार के जो है ऐसे व्यवहारों का, ऐसे स्थितियों का अध्ययन किया जाता है। तो ये जो है सामाजिक मनोविज्ञान, सॉरी सामान्य मनोविज्ञान हो गया, ओके।
दूसरा है असमान मनोविज्ञान। असमान मनोविज्ञान का मतलब हो गया कि असाधारण और असामान्य व्यवहारों का अध्ययन जो है इसमें किया जाता है। साथ ही अन्य असाधारण मानसिक अवस्था, असाधारण मतलब जैसे दिन स्वप्न, दिन में सपना देखना, स्मृति भ्रम, लॉस ऑफ मेमोरी, सम्मोहन, हिप्नोसिस आदि भी इस विद्या में अध्ययन किया जाता है। तो यह असमान मनोविज्ञान हो गया और समान मनोविज्ञान, दोनों में अपना अपना अध्ययन ही किया जाता है, ठीक है। तो ये हो गया। तीसरा है मानव मनोविज्ञान। तो इसमें केवल और केवल मानव के व्यवहारों का अध्ययन किया जाता है। तो यह जो है मनोविज्ञान का एक शाखा है, समझ गए ना, मानव मनोविज्ञान, समझ गए। पशु मनोविज्ञान है। पशु मनोविज्ञान को जो है तुलनात्मक मनोविज्ञान भी, कंपैरेटिव साइकोलॉजी भी कहा जाता है, क्योंकि इसमें पशु और व्यवहारों के अध्ययनों को तुलना किया जाता है, समझ गए ना। तो ये है पशु मनोविज्ञान, समझ गए। चलिए पांचवा है व्यक्ति मनोविज्ञान, इंडिविजुअल। अब इसमें होता यह है कि सभी व्यक्तियों के व्यक्तिगत जो ऐसा व्यवहार होता है उसका अध्ययन किया जाता है, तो यह व्यक्ति मनोविज्ञान होता है, समझ गए ना, इंडिविजुअल साइकोलॉजी, व्यक्तिगत मनोविज्ञान, ओके। समूह मनोविज्ञान का मतलब है कि जैसे समूह में बहुत सारे लोग होते हैं तो उनका सबका व्यवहार अलग-अलग होता है, तो यह समूहों में उनके, अ, समूहों में उनके सदस्यों को जो है उनके व्यवहारों का अध्ययन किया जाता है, समझ गया। चूँकि यह जो है समूह में सबका अलग-अलग व्यवहार होता है, सबका अलग-अलग मन होता है, तो यह समूह में रहने वाले व्यक्तियों का अध्ययन किया जाता है, तो यह समूह मनोविज्ञान होता है, समझ गए। सातवां देखिएगा सामाजिक मनोविज्ञान है, सोशल साइकोलॉजी है। अब इसमें जो है ये जो मनोविज्ञान होता है तो यह समाज में स्थिति, समाज के प्रति चिंतन आदि अध्ययन किया जाता है, समझ गए। इसके द्वारा जो है नियमों का अनुसंधान करना, सामाजिक संबंधों तथा सामाजिक संगठनों को स्थिर कैसे रखना है, ये सामाजिक मनोविज्ञान बताता है। मतलब समाज के बारे में उसके चिंतन, उसके स्थिति के बारे में अध्ययन किया जाता है और उसको कैसे संगठन बनाया जाए, यह सामाजिक मनोविज्ञान बताता है। तो ये सातवां हो गया सोशल साइकोलॉजी। आठवां है प्रौढ़ मनोविज्ञान। इस शाखा में जो है प्रौढ़ व्यक्ति, इस शाखा में प्रौढ़ व्यक्तियों के विभिन्न व्यवहारों का अध्ययन किया जाता है, क्योंकि प्रौढ़ व्यक्ति का व्यवहार बालक के व्यवहार से भिन्न होता है। प्रौढ़ विज्ञान का, मनोविज्ञान का मतलब होता है कि इसमें प्रौढ़ व्यक्तियों का अध्ययन किया जाता है, क्योंकि जो प्रौढ़ व्यवहार होता है यह बच्चों के व्यवहार से अलग होता है। एडल्ट्स का जो व्यवहार होता है यह बच्चे से अलग होता है, इसलिए जो है प्रौढ़ साइकोलॉजी अलग है और बाल साइकोलॉजी अलग है, बाल मनोविज्ञान। अब बाल मनोविज्ञान जो होता है तो इसमें इसमें बालक के शारीरिक, मानसिक, सामाजिक, समझ गए ना, संवेगात्मक और गमायात्मक स्थितियों का अध्ययन किया जाता है। चूँकि इसमें जो है प्रौढ़ का जो व्यवहार होता है, जो स्थिति होता है, वह बच्चों से भिन्न होता है, इसीलिए बच्चों को अलग साइकोलॉजी है और प्रौढ़ के लिए अलग साइकोलॉजी है, समझ गए ना। तो यह बाल मनोविज्ञान हो गया, समझ गए। सब बहुत आसान है, बस आपको जो है इसका अध्ययन करते इसको याद कर लेना है कि कौन-कौन से है क्षेत्र, समझ गए। उसके बाद है कार्यिकी फिजियोलॉजिकल साइकोलॉजी है। अब देखिए हमारा शरीर में मनोविज्ञान में शारीरिक प्रक्रियाओं का मनोवैज्ञानिक दृष्टि से अध्ययन किया जाता है, अतः यह विशिष्ट शाखा कार्यिकी मनोविज्ञान कहलाती है। इसके अंतर्गत मानव व्यवहार को प्रभावित करने वाले अंगों जैसे मस्तिष्क, मेरुरज्जु, संवेदी अंग, मांसपेशियां, तंत्रिका आदि कार्यिकी विज्ञान का अध्ययन है। फिजियोलॉजिकल, जैसे आप लोग जानते हैं शरीर में कुछ ऐसे क्रिया कामों में, शरीर के अंगों के कामों में कोई भिन्नता आता है तो वह शरीर को जो है मानसिक रूप से भी जो है ग्रसित करता है। व्यक्ति टेंशन लेने लगता है, चिंता लेने होने लगता है कि हमें ये प्रॉब्लम हो गया है, ये प्रॉब्लम हो गया है। तो शरीर के अच्छा से काम करना है, कर रहा है या नहीं कर रहा है, इसका प्रभाव भी जो है व्यक्ति के व्यवहार पर पड़ता है। इसीलिए यह कार्यिकी विज्ञान है, फिजियोलॉजिकल जो है साइकोलॉजी है, जिसके द्वारा व्यक्ति को अध्ययन किया जाता है कार्यात्मक, समझ गए। प्रयोगात्मक मनोविज्ञान है। प्रयोगात्मक मनोविज्ञान का मतलब होता है कि यह मनोविज्ञान का अध्ययन का सबसे महत्वपूर्ण विधि है। इस विधि में जो है प्रयोगात्मक विज्ञान जो है मानसिक प्रक्रियाओं और व्यवहारों का अध्ययन हेतु नियंत्रित परिस्थितियों में वैज्ञानिक पद्धतियों का प्रयोग किया जाता है। मतलब वैज्ञानिक जो चीज़ें हैं उसको जो है उपयोग किया जाता है, एक्सपेरिमेंटल साइकोलॉजी में प्रयोग किया जाता है, समझ गए, अध्ययन करने के लिए। बारह नंबर देखिएगा, परामनोवैज्ञानी है। परासाइकोलॉजी का मतलब होता है कि यह जो है या इसमें जो है इतेंद्रिय और अति इंद्रिय और इतेंद्रिय अवबोधन, पूर्व जन्मों, ये सब का अध्ययन किया जाता है। और यह मनोविज्ञान का जो है नई विकसित शाखा है जिसमें जो है पूर्व जन्मों के बारे में जो है अध्ययन किया जाता है, इतेंद्रिय और अति इंद्रिय का अध्ययन किया जाता है, समझ गए। तो याद रखिएगा परामनोविज्ञान। तेरह है विकासात्मक मनोविज्ञान, डेवलपमेंट साइकोलॉजी। डेवलपमेंट साइकोलॉजी का मतलब है कि जैसे शिशु है, फिर बाल अवस्था है, फिर किशोर अवस्था है, फिर वयस्कावस्था है, फिर वृद्धावस्था है। और जैसे जैसे व्यक्ति शिशु से बाल अवस्था में पहुंचता है, फिर किशोरा में पहुंचता है, फिर वयस्क में पहुंचता है और फिर जो है वृद्ध में पहुंचता है। तो इसके साथ ही जैसे जैसे आगे बढ़े व्यक्ति का विकास होता है, वैसे वैसे ही जो है व्यक्ति के व्यवहार में भी जो है बदलाव आते रहता है। तो इसके व्यवहारों का अध्ययन इस विकास के क्रम में होते रहता है। तो यही विकासात्मक डेवलपमेंट साइकोलॉजी है, समझ गए। नेक्स्ट देखिएगा चौदह नंबर, शिक्षा मनोविज्ञान, एजुकेशनल साइकोलॉजी। एजुकेशनल साइकोलॉजी का मतलब है कि इस मनोविज्ञान का यूज जो है शैक्षणिक क्षेत्र में उसके सिद्धांतों, उसके संकल्पना, उसके तकनीकों और मानव व्यवहारों पर लागू होता है, जिनसे छात्र जो है मनोवैज्ञानिक क्षमताओं के अनुसार जो है अपना शिक्षण प्राप्त करता है। नहीं कहता है कि किस जिसका मानसिक संतुलन जितना अच्छा होगा उतना ज़्यादा वह शिक्षा को ग्रहण करेगा। तो यह जो है शिक्षा मनोविज्ञान व्यक्ति को एक संकल्प, सिद्धांत और तकनीकों से युक्त बनाता है, समझ गए, शिक्षा मनोविज्ञान। औद्योगिक मनोविज्ञान का मतलब है कि जैसे औद्योगिक क्षेत्र में, समझ गए ना, इंडस्ट्रियल एरिया में जितने भी काम करने वाले मजदूर होते हैं या फिर उस इंडस्ट्री से अगर कोई ग्राहक व्यापारी जुड़ा होता है तो वह जो है एक दूसरे के जो है बातों को समझने के लिए कैसे एक दूसरे को जो है ध्यान ख्याल रखा जाए, आ, कैसे कोऑर्डिनेट किया जाए, समन्वय संबंध बनाया जाए मजदूर से मालिक को, समझ गए ना, फैक्ट्री के मालिक से, व्यापारियों से, व्यापारियों को मज-, जो है ग्राहकों से कैसे एक दूसरे से जोड़ा जाए, उनके बातों को, उनके डिमांड को समझा जाए, तो ये औद्योगिक मनोविज्ञान इंडस्ट्रियल साइकोलॉजी के ऊपर ही ये सब बेस्ड होता है, समझ गए ना। चलिए सिक्सटी नंबर है नैदानिक मनोविज्ञान। नैदानिक मनोविज्ञान का मतलब होता है कि मनोविज्ञान के इस शाखा में जो भी मनोरोग है उसमें असामान्य व्यवहार, उसके कारण, लक्षण, निदान, प्रकार, इन सब का जो है अध्ययन किया जाता है कि कैसे उपचार करना है, क्या क्या उसका लक्षण, क्या प्रकार होगा, कैसे निदान किया जाएगा। तो ये क्लिनिकल साइकोलॉजी नैदानिक मनोविज्ञान होता है, समझ गए। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, व्यावसायिक परामर्श मनोविज्ञान है, counselling and vocational guidance psychology है। अब ये जो होता है व्यावसायिक या परामर्श मनोविज्ञान, तो इसमें मनोविज्ञान में जो होता है यह एक अत्यंत व्यवहारिक अनुप्रयोग व्यावसायिक परामर्श क्षेत्र है। व्यावसायिक परामर्श मनोविज्ञान युवा व्यक्तियों को उनकी क्षमता और प्रतिभा के अनुसार अपना करियर चुनने में मदद करता है, ठीक है ना। तो ये जो है आपका होता है काउंसलिंग व्यावसायिक परामर्श मनोविज्ञान, जिसमें युवाओं को जो है उनके करियर चुनने के लिए जो है उनको जो है उनके क्षमताओं के अनुसार, प्रतिभा के अनुसार उनको करियर चुनने का जो है इसमें अध्ययन और इनका जो है मदद करता है। तो ये हो गया counselling and vocational guidance psychology, ठीक है। अठारह नंबर देखिएगा, वैधानिक मनोविज्ञान, लीगल साइकोलॉजी। लीगल साइकोलॉजी जो होता है तो इस मनोविज्ञान में जो भी न्याय प्रणाली है कि जैसे कोई अपराध किया है तो वह झूठ बोल रहा है, या जो जज है तो उसका अपराध का कैसे जो है सज़ा का निर्धारण करेंगे, झूठे गवाह को कैसे पहचानेंगे कि ये झूठ बोल रहा है, समझ गए ना, उसके अपराध को कैसे निर्धारण करते हैं, तो ये आपका यही वैधानिक मनोविज्ञान लीगल साइकोलॉजी के द्वारा होता है, समझ गए चीज़ को। चलिए नेक्स्ट है नौवां है सैन्य मनोविज्ञान। सैन्य मनोविज्ञान का मतलब हो गया कि इस मनोविज्ञान के शाखा के द्वारा जो है मिलिट्री साइंस के क्षेत्र में मनोवैज्ञानिक सिद्धांतों का प्रयोग किया जाता है, समझ गए ना। इसमें होता है कि जैसे सैन्य सेवा है तो उसमें कैसे भर्ती किया जाए, उसका प्रशिक्षण कैसे होगा, उसका नेतृत्व कैसे तैयार किया जाए, युद्ध के समय में सैनिकों का मनो मनोबल कैसे बनाए रखे, इन सारी चीज़ों पर जो है कैसे एक दूसरे से सामंजस्य संपर्क बनाना है, समझ गए ना, अधिकारियों से कैसे कोऑर्डिनेट करना है या सैनिकों से कैसे कोऑर्डिनेट करना है, तो यह सैन्य मनोविज्ञान एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है साइकोलॉजी के क्षेत्र में, समझ गए। और आखिरी है बीसवां नंबर, यहाँ पे देखिएगा बीसवां नंबर जो है वो है राजनीतिक मनोविज्ञान, पॉलिटिकल साइकोलॉजी। अब आप लोग को पता हो कि कोई भी राजनीतिक दल होता है तो सब जो है अपने अपने एक अपने अपने जो है नेतृत्व के अनुसार जो है काम करता है। सबका एक अध्यक्ष होता है, उपाध्यक्ष होता है, क्षेत्र के हिसाब से सबका जो है कार्यकर्ता बांटा होता है, तो वह जो है एक अपने सिद्धांत के अनुसार कार्य करता है। सभी राजनीतिक दल का अपना अपना अलग सिद्धांत होता है, समझ गए ना।
तो यह जो राजनीतिक साइकोलॉजी जो होता है, पॉलिटिकल साइकोलॉजी, इस क्षेत्र में साइकोलॉजी इस तरीक़ा से मदद करता है कि कैसे जो है समूह के व्यवहारों का ज्ञान, जनता के धारणा क्या है, मन में जनता क्या चाह रही है, नेतृत्व का गुण किसमें कैसा है, तभी ना जो है पार्टी का कमान संभालता है। प्रचार का मनोविज्ञान, प्रचार क्या किया जाए, कैसे किया जाए, लोगों के बात क्या है, क्या समझा जाए, राजनीतिक कला, राजनीति के कला के रूप में कैसे हो सकता है, चुनाव प्रशासन, समझ गए, कानून आदि क्षेत्र इसकी अध्ययन सामग्री है और इसमें राजनीति के हर एक पहलुओं के बारे में अध्ययन किया जाता है इस साइकोलॉजी में, समझ गए। जो क्या करता है कि राजनीति के क्षेत्र में ये साइकोलॉजी व्यक्ति को विभिन्न चीज़ों के अध्ययन और गुणों के नॉलेज के बारे में बताता है, समझ गए। तो यहाँ पे आपको ये बीस याद रखना है। सबसे पहले जो है आपको ये बीस पॉइंट याद रखना है कि कौन-कौन से पॉइंट है इसमें। अब जैसे ही ये चीज़ें याद रखेंगे तो आपको आसानी से याद हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे देखिए, इसको जो है ये जो साइकोलॉजी है ना, इसको दो कैटेगरी में बांटा गया, लेकिन इस दोनों कैटेगरी में ये बीसों सिद्धांत बीसों क्षेत्र आ जाता है, समझ गए ना। उपयुक्त जो भी हम लोग विवेचना देखे हैं, क्षेत्र देखे हैं, उन सब में मनोविज्ञान का क्षेत्र जो है बहुत ज़्यादा व्यापक है। मनोविज्ञान के विषय क्षेत्र यानी जो इसका विषय क्षेत्र है मनोविज्ञान का स्कोप जो है वह सैद्धांतिक है, समझ गए, थियोरिकल है और बिहेवियरल है, समझ गए ना। सैद्धांतिक भी है और व्यवहारिक दोनों तरह के मनोविज्ञान इसमें इंक्लूड था। बीस जो हम लोग देखे हैं ना, उसमें कुछ ऐसा है जो कि सैद्धांतिक भी है, कुछ ऐसा था जो कि व्यवहारिक था, समझ गए। तो हम लोग इसी में सबको देख लिए हैं और ये अपने हर एक पहलुओं पर इसमें अध्ययन किया जाता है, समझ गए। तो ये आपका हो गया साइकोलॉजी के जो है दोनों क्षेत्र को बीस पॉइंट में हम लोग देख लिए हैं। आप लोग इसको अच्छे से याद कर लीजिएगा, समझ गए, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। नेक्स्ट आपसे क्वेश्चन पूछेगा, ये भी दस नंबर के क्वेश्चन है। क्वेश्चन आपसे करेगा कि समाजशास्त्र के विभिन्न शाखाओं के बारे में Scopes of Psychology, समझ गए, सॉरी scope of sociology मतलब समाजशास्त्र के शाखाओं का अध्ययन करें या ब्रांचेज ऑफ Sociology, समझ गए। जिस तरीका से ऊपर हम लोग साइकोलॉजी का देखे हैं, मनोविज्ञान का क्षेत्र देखे हैं या शाखा देखे हैं, उसी प्रकार से अब हम लोग यहाँ पे सोशियोलॉजी समाजशास्त्र का भी देखते हैं। दोनों क्वेश्चन में से कोई एक पूछने का उम्मीद है इस बार, ठीक है। समाजशास्त्र के प्रमुख शाखाएं निम्न है, कौन कौन से शाखाएं हैं, इसमें भी ग्यारह शाखाएं हैं, आप लोग ध्यान देकर पढ़िएगा। पहला है प्रयोगात्मक समाजशास्त्र, देखिए एक्सपेरिमेंटल सोशियोलॉजी। किसी भी प्रकार के वैज्ञानिक विषय का अध्ययन प्रयोगात्मक तरीके से ही संभव है। कोई भी वैज्ञानिक विषय है उसका जो है एक्सपेरिमेंटल तरीके से ही अध्ययन जो है संभव होता है, जिसमें उस विषय से संबंधित तथ्यों का एकत्रित कर उनका विश्लेषण किया जाता है। और ये जो होता है यह समाज में ही होता है, समाज के लिए ही होता है, इसीलिए इसे प्रयोगात्मक समाजशास्त्र कहा जाता है कि इसमें समाज के लिए जो है उनके विषयों के अध्ययन किया जाता है और इसमें जो है प्रयोगात्मक मतलब प्रयोग के द्वारा अध्ययन किया जाता है, क्योंकि प्रयोगात्मक विज्ञान जो होता है वह प्रयोग पर ही डिपेंड करता है, समझ गए ना, एक्सपेरिमेंट पर ही, साइंस पूरा एक्सपेरिमेंट पर ही चलता है, समझ गए।
दूसरा देखिएगा यहाँ पे व्यवहारिक समाजशास्त्र है, अप्लाइड सोशियोलॉजी। समाजशास्त्र में विद्यमान विभिन्न सामाजिक समस्याओं के समाधान हेतु समाजशास्त्र के ज्ञान उपयोग व्यवहारिक रूप से समाजशास्त्र के अंतर्गत किया जाता है। देखिए समाजशास्त्र में जो भी समस्या है उसको जो है समस्याओं को समाधान हेतु व्यवहार के उपयोग किया जाता है, अप्लाई किया जाता है अपने व्यवहार का, जिससे समस्या का समाधान हो पाए। इसीलिए जो है व्यवहारिक समाजशास्त्र है, यानी अप्लाइड सोशियोलॉजी है, जिसमें समस्याओं को समाधान के लिए अप्लाई किया जाता है व्यवहार का। समझ गए। तीसरा देखिएगा विशुद्ध समाजशास्त्र है, प्योर सोशियोलॉजी है। प्योर सोशियोलॉजी का मतलब होता है कि विशुद्ध विज्ञान द्वारा, देख लीजिए, विशुद्ध विज्ञान द्वारा सामग्री का अध्ययन कर उससे निष्कर्ष प्राप्त कर उन्हें सिद्धांतों का रूप दिया जाता है। समझ गए। विशुद्ध समाजशास्त्र के अंतर्गत समाज की समस्याओं, परिवर्तनों, ठीक है ना, परिवर्तनों व संस्थाओं के संस्थाओं से अध्ययन सामग्री को एकत्रित कर उसका अध्ययन किया जाता है। यह विशुद्ध समाजशास्त्र होता है, जिसमें विशुद्ध समाजशास्त्र के अंतर्गत समस्याओं को चेंजेज मतलब परिवर्तनों के, व्यवस्थाओं के और संस्थाओं के अध्ययन सामग्री को एकत्रित कर, कलेक्ट कर उसका अध्ययन किया जाता है। यही विशुद्ध समाजशास्त्र होता है। समझ गए। चलिए चौथा समाजशास्त्र है सामाजिक मनोविज्ञान। सामाजिक मनोविज्ञान का मतलब होता है कि समाज में होने वाले उसके व्यवहारों को बदलाव, व्यवहारों के अध्ययन किया जाता है। समझ गए। व्यक्तियों के, समाज में उपस्थित व्यक्तियों के व्यवहारों का अध्ययन किया जाता है तो वह समाज में ही होता है व्यक्ति, तो इसीलिए इसे जो है सामाजिक मनोविज्ञान कहा जाता है। समझ गए, जिसमें व्यक्तिगत, समूह सभी स्तर पर अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट है ऐतिहासिक समाजशास्त्र। ऐतिहासिक समाजशास्त्र का मतलब है कि सम, पुराने समय में क्या हुआ है, समझ गए ना, समाज में पहले कौन सा संस्कृति था, कौन सा सभ्यता था, उसी सब इतिहास से तो पता चलता है ना। तो यह हिस्टोरिकल सोशियोलॉजी होता है, जिसमें भूत, वर्तमान और भविष्य के सामग्रियों का अध्ययन किया जाता है। समझ गए चीज़ को। चलिए छठा पॉइंट है सामाजिक मानव शास्त्र है, सोशल एंथ्रोपोलॉजी है। समाज में उपस्थित मानव और उनके विकास अवस्थाओं का और मानव संबंधों का अध्ययन किया करना ही जो है जो है क्या कहलाता है, मानव समाजशास्त्र कहलाता है। मानव समाजशास्त्र का मतलब है सामाजिक मानव शास्त्र। सामाजिक मानव शास्त्र का मतलब है कि जो भी व्यक्ति समाज में होते हैं उनके परिवर्तनों को, उनके विकासों को, उनके कंडीशन अवस्थाओं के जो है अध्ययन किया जाता है, तो वह मानव सामाजिक शास्त्र होता है। समझ गए, मानव सामाजिक शास्त्र होता है। समझ गए ना। तो ये हो गया। सातवां है सामाजिक अर्थशास्त्र। समाज में होने वाले विभिन्न तरीका के कार्य प्रणाली, नियम, मांग, उत्पादन, वितरण आदि का अध्ययन करना ही सामाजिक अर्थशास्त्र, सोशल इकोनॉमी कहलाता है। मतलब समाज के इकोनॉमी के बारे में जो अध्ययन किया जाता है, उसके इकोनॉमी के विकास का, उसके कार्य प्रणाली, उसके मांग, उत्पादन, वितरण, इन सब का अध्ययन जो है सामाजिक अर्थशास्त्र में ही किया जाता है। समझ गए।
आठवां पॉइंट है समाजशास्त्र एजुकेशनल सोशियोलॉजी। एजुकेशनल सोशियोलॉजी का मतलब है कि इस शाखा के अंतर्गत समाज में शैक्षणिक संस्थाओं के कार्य, महत्व, भूमिका व समाज पर प्रभाव का अध्ययन किया जाता है। मतलब समाज में जो शिक्षण संस्थान होते हैं, कोचिंग स्कूल, इंस्टीट्यूट्स वगैरह, उनका क्या कार्य है, उनका क्या महत्व है, उनका समाज पर क्या इफेक्ट है, क्या भूमिका है, इसके प्रभावों का अध्ययन किया जाता है समाज एजुकेशनल सोशियोलॉजी समाजशास्त्र के अंतर्गत, शैक्षणिक समाजशास्त्र के अंतर्गत। समझ गए। चलिए नौवां है इंडस्ट्रियल औद्योगिक समाजशास्त्र। औद्योगिक समाजशास्त्र का मतलब है कि इस शाखा के अंतर्गत औद्योगिक इकाइयों में मानवीय संबंधों का अध्ययन किया जाता है। इसके द्वारा औद्योगिक इकाइयों में उपस्थित मानवीय समस्याओं के साधन में इसका प्रयोग किया जाता है। जैसे औद्योगिक समाजशास्त्र मतलब जो भी समाजशास्त्र समाज में जो भी औद्योगिक इंडस्ट्रियल है, इंडस्ट्री है, उसमें व्यक्तियों का क्या योगदान है, व्यक्ति का क्या संबंध होता है, इन सभी को जो है अध्ययन किया जाता है। औद्योगिकों के इकाई में उपस्थित जो जो चीज़ मानव के समस्या है जो औद्योगिक में उपस्थित होता है, उन सब का जो है इसी औद्योगिक समाजशास्त्र में किया जाता है अध्ययन। ओके। चिकित्सीय समाजशास्त्र का मतलब होता है मेडिकल सोशियोलॉजी। मेडिकल सोशियोलॉजी का मतलब है कि चिकित्सक चिकित्सीय समाजशास्त्र के अंतर्गत समाज में उपस्थित मानव समूहों की स्वास्थ्य समस्याओं का अध्ययन किया जाता है तथा स्वास्थ्य पर सामाजिक व सांस्कृतिक कारकों के प्रभाव का अध्ययन किया जाता है। जैसे समाज में रहने वाले व्यक्ति जो है विभिन्न प्रकार के अपने सामाजिक और सांस्कृतिक जो है उस पर प्रभाव पड़ता है, जिससे व्यक्ति का मानसिक रूप से या शारीरिक रूप से जो है अस्वस्थ होता है। तो वह जो है व्यक्ति के स्वास्थ्य के बारे में अध्ययन करना, स्वास्थ्य समस्याओं का अध्ययन करना, कौन-कौन से समाज में जो है मानव के समस्या उपस्थित है, ये जो है अध्ययन किया जाता है। तो यही मेडिकल सोशियोलॉजी होता है। समझ गए। चलिए ग्यारह नंबर यहाँ पर है आपराधिक समाजशास्त्र। आपराधिक समाजशास्त्र का मतलब है कि इस शाखा के अंतर्गत समाज में होने वाले विभिन्न प्रकार के आपराधिक घटनाओं, उसके प्रकार, कारण, समाज और उसका प्रभाव समाज पर क्या पड़ता है और उसके समाधान के उपाय भी सुझाए जाते हैं इसी समाजशास्त्र के अंतर्गत। समझ गए। तो ये आपका समाजशास्त्र के ग्यारह जो है चीज़ें हैं समाप्त हो गया। तो आप लोग देख लीजिए कि कौन-कौन से है आपराधिक समय, देख लीजिए आप लोग कौन-कौन से समाजशास्त्र थे, ठीक है ना, देख लीजिए यहाँ पे आप लोग देख लीजिए। पहला है प्रयोगात्मक समाजशास्त्र, व्यवहारिक समाजशास्त्र, विशुद्ध समाजशास्त्र, ओके, सामाजिक मनोविज्ञान, ऐतिहासिक समाजशास्त्र, सामाजिक मानवशास्त्र, ठीक है, सामाजिक अर्थशास्त्र, समाजशास्त्र, एजुकेशनल सोशियोलॉजी, औद्योगिक समाजशास्त्र और चिकित्सीय समाजशास्त्र और आपराधिक समाजशास्त्र। तो इतना आप लोग याद, याद रखिएगा। अगर पॉइंट सिर्फ याद रखिएगा ना तो खुद से चीज़ों को लिख पाएंगे कि हाँ इस शाखा में फलाने चीज़ को अध्ययन किया जाता है, इसमें चिलाने चीज़ को अध्ययन किया जाता है। तो पहले पॉइंट जरूर याद रखिए। ओके, चलिए अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, देख लीजिए। समाज को परिभाषित कीजिए, समाज के प्रकार को लिखे, यानी define the society and write down the types of society. समाज के बारे में पूछ रहा है और समाज का जो कौन-कौन से प्रकार है देख लीजिए।
यहाँ पे देखिए ईवी राइटर के अनुसार, ईवी राइटर ने समाज को क्या कहा? समाज एक अमूर्त अवधारणा है जो एक समूह के सदस्यों के बीच पाए जाने वाले आपसी संबंधों की संपूर्णता का बोध कराती है। ईवी राइटर ने कहा कि समाज एक अमूर्त अवधारणा है जो एक सदस्यों के बीच जो है पाए जाने वाला आपसी संबंधों का संपूर्णता का बोध कराता है। समझ गए ना कि व्यक्ति के अंदर संपूर्ण संबंधों का बोध कराता है और वही समाज होता है, जो कि समाज एक अमूर्त अवधारणा है। समझ गए, जो सबके बीच पाए जाने वाले संबंधों का संपूर्णता को दर्शाता है, बोध कराता है। समझ गए। चलिए अब मैकाबेयर पेज के अनुसार देखिए समाज क्या है। मैकाबेयर पेज का बहुत चर्चित है। देखिए समाज, मैकाबेयर पेज के अनुसार समाज सामाजिक संबंधों का जाल है, ठीक है ना। मैकाबेयर और पेज ने क्या कहा कि समाज जो है हमारे सामाजिक संबंधों का एक जाल है, एक रिलेशन का क्या है, जाल है। समझ गए। आगस्ट आमटे के अनुसार क्या कहा, आगस्ट आमटे का महत्वपूर्ण है, देख लीजिए। आगस्ट आमटे ने कहा कि समाज एक अत्यधिक जटिल संरचना है। आगस्ट आमटे ने क्या कहा कि समाज एक अत्यधिक जटिल संरचना है, ठीक है। तो इस श्लोक को आपको याद रखना है। चलिए अब हम लोग को इसको प्रकार देखते हैं, ठीक है। देखिए विभिन्न समाज, समाजी स्त्री, विभिन्न सामाजिक शास्त्रों ने विभिन्न आधारों पर सामाजिक समूहों को वर्गीकरण किया, जिनमें से कुछ आधारों पर किए गए प्रकार निम्न है। देखिए अलग-अलग समाजशास्त्रियों ने अपने अपने हिसाब से अलग-अलग समूहों के वर्गीकरण किया और ये जो है आप लोग देख लीजिए इस प्रकार से है, ठीक है। पहला है सदस्यों के संख्या के आधार पर। पहला कौन सा है, संख्या के आधार पर जो है यहाँ पे बांटा गया। पहला संख्या के आधार पर है। संख्या के आधार पर है तो ऑटोमेटिक है, या तो बड़ा होगा नहीं तो छोटा होगा, ठीक है ना। सदस्यों के संख्या के आधार पर पहला देख लीजिए छोटे समूह है और दूसरा है बड़े समूह। छोटे समूह में कौन-कौन से आते हैं, जैसे परिवार हो गया, गांव हो गया, और इनमें जो है परस्पर जो है रिलेशन एक दूसरे से पाया जाता है। छोटे समूह में विश्वसनीयता मिलता है और एक दूसरे से काफ़ी जो है घनिष्ठ होते हैं छोटे समूह वाले, ठीक है ना। जैसे परिवार हो गया, एक परिवार और गाँव, यह छोटे समूह होता है, ठीक है। बड़े समूह का मतलब है कि इसमें जो होता है सदस्यों की संख्या अधिक होता है और इसमें जो है बड़े समूह में जो है छोटे समूह की तुलना में जो है अंतरक्रिया और जो विश्वास है वो कम पाया जाता है। जैसे एक प्रांत हो गया, एक राष्ट्र हो गया, तो यह बड़े समूह होता है। किसी राज्य का, संपूर्ण राज्य की बात करेंगे तो एक राज्य में बहुत सारा करोड़ों में जनसंख्या होता है, तो बड़ा जनसंख्या हुआ ना, यानी बड़ा समूह हुआ वो। एक राष्ट्र का बात करेंगे तो नेशनल लेवल पर एक, एक अगर राष्ट्र का बात करेंगे तो वो राष्ट्र में बहुत सारे अरबों जनसंख्या है, तो यह भी एक बड़ा संख्या है और सबके बीच में विश्वसनीयता पाया जाना यह असंभव होता है। तो इसलिए बड़े समूह में जो है विश्वास की कमी होता है। यहाँ पे जो सदस्य होते हैं वह बड़ा ज़्यादा होता है समूहों में, और जैसे राष्ट्र और प्रांत, समझ गए। चलिए तो यह सदस्यों के ये देख लीजिए सदस्यों के संख्या के आधार पर हो गया दो, बड़े और छोटे। अब यहाँ पे देखिए अस्थायित्व के आधार पर, अस्थायित्व के आधार पर मतलब होता है कि एक होता है स्थिर, स्थिर समूह और एक होता है अस्थिर समूह। स्थिर समूह कौन-कौन से होते हैं, जैसे देख लीजिए परिवार भी स्थिर होता है, परिवार से जो रिलेटेड रिलेटिव होते हैं, नातेदारी जो होते हैं वो भी स्थिर होते हैं। शिक्षण संस्थान भी अपने जगह पर स्थित होता है, समझ गए। तो यह स्थिर समूह हो गया, जहाँ पे भीड़ लगता है वही ना समूह होता है। तो शिक्षण संस्थान में भी भीड़ होता है, जो रिलेटिव होते हैं उसमें भी भीड़ होता है, और परिवार में भी दो चार लोग होते हैं, मतलब भीड़ होता है लेकिन कम ही भीड़ होता है, लेकिन होता तो है, समूह तो होता है। तो यही जो है स्थिर समूह हो गया, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे अस्थिर समूह क्या होता है, तो कुछ ऐसे समूह होते हैं जो अस्थायी होते हैं, अस्थिर होते हैं, समझ गए, जो बहुत कम समय के लिए बनते हैं, जैसे भीड़, भीड़ या श्रोता, समझ गए ना। जैसे कोई गायक आया, अब वो गायक आया, उसको देखने बहुत सारे लोग पहुँचे, तो वो ज़्यादा से ज़्यादा जब तक वो सिंगर या कोई गायक है तब तक वो श्रोता रहेगा उसके पास में, वो चला जाएगा, फिर वहाँ के जो झुंड है, जो समूह है, वह ख़त्म हो जाएगा। तो यह क्या हो गया, टेम्पोररी हो गया, समझ गए ना। ये यही भीड़ और श्रोता होता है, जिसके लिए कुछ समय के लिए भीड़ जमा होता है, तो अभी एक समूह होता है लेकिन अस्थिर होता है, कुछ समय के बाद वो ख़त्म हो जाता है। तो देख लीजिए यहाँ पे स्वामित्व के आधार पर कौन सा है, अस्थायित्व। अस्थायित्व के आधार पर on the basis of stability, मतलब कितना ज़्यादा स्थिर है, तो स्थिर में एक स्थिर था और एक अस्थिर ग्रुप था, ठीक है। तीसरा है हम की भावना। तीसरा कौन है, हम की भावना, on the basis of we feeling. We feeling में एक होता है, एक होता है इन ग्रुप और एक होता है आउट ग्रुप। इन ग्रुप वाला जो होता है तो इन ग्रुप वाला में हम की भावना पाया जाता है। इसमें स-, जो सदस्य होते हैं, इस प्रकार के ग्रुप के जो सदस्य होता है एक दूसरे के प्रति जो है इज्जत, सम्मान भाव की प्रेरणा दिखाता है, समझ गए। और जो अंतः समूह वाला जो व्यक्ति होता है वह दूसरे, अ, बाह्य ग्रुप वाले का जो है क्या होता है, खिलाफ में होता है, मतलब वह अपने ग्रुप के सदस्यों के खिलाफ तो इज्जत रखता है, लेकिन सामने वाला बाह्य ग्रुप, अ, बाह्य गु-, समूह का जो होता है उसके प्रति जो है यह क्या होता है, हीन की भावना दिखाता है, समझ गए ना। तो यही अंतः समूह होता है और यही हम की भावना इसमें पाया जाता है। इसमें जो है एक दूसरे के व्यवहार जो है वह पालन करते हैं, अपने सदस्य अपने समूहों के जो नियम है उसके अनुसार यह काम करते हैं, ठीक है। तो यह हो गया इन ग्रुप। आउट ग्रुप का मतलब है कि बाह्य ग्रुप वो ग्रुप होता है जिसमें इन व्यक्तियों से मिलकर जो औपचारिक रूप से संगठित हो या न हो, लेकिन उनके प्रति हम समूह यानी अंतः समूह वाला जो है उदासीनता, द्वेष, घृणा, प्रतिस्पर्धा तथा संघर्ष का भाव रखते हैं, ठीक है ना। देखिए बाह्य समूह को वे समूह भी कहते हैं। यह उन व्यक्तियों से मिलकर बनता है जो औपचारिक रूप से संगठित हो या न हो, लेकिन उनकी प्रति हम समूह उदासीनता, द्वेष, घृणा भाव रखते हैं। बाह्य समूह किसी भी अंतः समूह का विरोध समूह होता है।
मतलब सीधा समझिए कि जो इन ग्रुप होता है उसमें, उसमें जो है बी की भावना होता है और जो आउट ग्रुप होता है उसमें वे का समूह होता है, समझ गए ना। अब जो आउट ग्रुप होता है तो इन ग्रुप वाले का शत्रु के समान होता है, मतलब इन ग्रुप में जो भी लोग होते हैं वह इन ग्रुप वाले सिर्फ और सिर्फ ये चाहता है कि हम जो है ठीक रहे, हमारा ग्रुप ठीक रहे, इसीलिए उसमें हम की भावना पाया जाता है। वह अपने ग्रुप के लिए हर एक चीज़ करता है, हर एक जो है चीज़ों का पालन करता है, लेकिन उस आउट ग्रुप उसके लिए शत्रु के समान होता है, मतलब वह दूसरे ग्रुप, बाहरी ग्रुप वाले के लिए, बाहरी समूहों वाले के लिए वह देखना नहीं चाहता है, वह जो है उसके विरुद्ध में होता है उसके, तथा उसे घृणा, उसे प्रतिस्पर्धा और उससे संघर्ष, उदासीनता, द्वेष का भावना रखता है। कौन? अंतः समूह वाला, इन बी फीलिंग वाला, ठीक है ना। तो ये हो गया। चलिए, तो यह समूहों के आधार पर आप लोग हम की भावना के आधार पर देख लिए कि एक में हम की भावना पाया जाएगा वह इन ग्रुप, जिसमें हम की भावना नहीं होता है वह आउट ग्रुप होता है, और जो आउट ग्रुप बाह्य ग्रुप समूह वाला जो होता है वह इन अंतः समूह वाला का शत्रु के समान होता है, समझ गए। चलिए अब यहाँ पे देखिए चौथा है कार्यात्मक आधार पर। चौथा कौन से है? कार्यात्मक आधार। कार्यात्मक आधार पर मतलब जो समाज है उसको कार्यों के आधार पर बांटा गया है, जैसे शैक्षणिक, व्यावसायिक, राजनीतिक, बौद्धिक, धार्मिक एवं आध्यात्मिक, मनोरंजनात्मक आवश्यकताओं की पूर्ति इसी आधार पर बने समूहों के माध्यम से होता है। मतलब कार्यात्मक आधार पर मतलब सभी के अपने अपने कार्यों को अलग अलग तरीके से बांटा गया है। कोई शैक्षणिक कार्य में संलिप्त है, कोई व्यवसायिक कार्य में संलिप्त है, कोई राजनीतिक कार्य में है, कोई बौद्धिक कार्य में है, कोई धार्मिक चीज़ों को प्रचार कर रहा है, कोई आध्यात्मिक चीज़ों को प्रचार कर रहा है, कोई मनोरंजन के चीज़ों को दिखा रहा है। तो ये सब क्या है? ये सब आपके कार्यों के आधार पर जो है समाज को अलग अलग भागों में बांटा गया है उसके समूहों को, ठीक है ना। ये हो गया कार्यात्मक आधार पर, ओके। पांचवा है और आखिरी है सामाजिक संबंधों के आधार पर, on the basis of social relationship. अब समाज में कैसा संबंध है, इस संबंध के आधार पर बांटा गया है। पहला है सामाजिक समूहों के प्रकार या वर्ग का सबसे महत्वपूर्ण आधार है। सामाजिक संबंधों की गहनताओं के आधार पर समूहों को दो वर्गों में बांटा गया है। पहला है प्राथमिक समूह और दूसरा है द्वितीयक समूह। प्राथमिक समूह को अनौपचारिक समूह भी कहते हैं और द्वितीयक समूह को औपचारिक समूह कहते हैं। प्राथमिक समूह वह समूह होता है वो उसे कहा जाता है जिसमें जो भी सदस्य होते हैं उनमें एक दूसरे के प्रति जो है आदर भाव और एक दूसरे से सभी को डायरेक्ट संबंध होता है। जैसे पिता पुत्र का संबंध, पति पत्नी का संबंध, दादा पोता का संबंध है, समझ गए ना। तो ये सब जो है एक डायरेक्टली संबंध होता है, अर्थात एक दूसरे से संपर्क में रहते हैं, आते हैं, तो यह प्राथमिक समूह होता है, समझ गए। जैसे प्राथमिक समूह कौन हो गया? आपका गांव हो गया, आपका परिवार हो गया। गांव के लोग एक दूसरे से मिलते हैं ना, एक दूसरे से डायरेक्टली संपर्क रखते हैं, तो यह प्राथमिक समूह हो गया, अनौपचारिक समूह, समझ गए।
दूसरा यहाँ पे देखिएगा कि द्वितीयक समूह औपचारिक समूह वह समूह होता है, उस समूह को द्वितीयक समूह भी कहते हैं जिसके लिए आमने सामने के संबंध तथा घनिष्ठता का कोई आवश्यकता नहीं पड़ता है। द्वितीयक समूह में जो है प्रेम, घनिष्ठता और आमने सामने का जो संबंध है, डायरेक्ट संबंध, वो नहीं होता है द्वितीयक समूह में। जैसे राज्य हो गया, राज्य से ऊपर जो है स्टेट हो गया, तो ये सब जो है यहाँ का जो भी होगा वह द्वितीयक समूह होगा। समझ गए। चलिए अब यहाँ पे देखिए, द्वितीयक समूहों में उन गुणों का अभाव पाया जाता है जो प्राथमिक समूह में पाए जाते हैं। मतलब जो प्राथमिक समूह में जो गुण होता है वह द्वितीयक समूह में नहीं होता है। दूसरे शब्दों में यूँ कह सकते हैं कि द्वितीयक समूह में जो कुछ भी है वह प्राथमिक समूह में नहीं है, या फिर ये भी कह सकते हैं कि जो प्राथमिक समूह में है वो द्वितीयक समूह में नहीं है। ठीक है, तो यही आपका हो गया ए, किसका आपका प्रकार। तो देखिए पांच प्रकार से इसे वर्गीकरण किया गया है। कौन कौन प्रकार से वर्गीकरण किया गया है? पहला है कि सदस्यों की संख्या के आधार पर, कि समाज में कितने कितने सदस्य हैं, कौन कौन से है, तो सदस्यों की संख्या पर मतलब एक छोटा समूह एक बड़ा समूह। दूसरा है कि जो समूह है, जो समाज है, वह स्थिर है या नहीं है, तो अस्थायित्व के आधार पर दो भागों में बांटा। एक ऐसा समाज है जो कि स्थिर समूह से चल रहा है और एक ऐसा समाज है जो अस्थिर समूह से चल रहा है। ठीक है, उसके बाद हम की भावना के आधार पर बांटा गया कि एक ऐसे समूह होगा जिसमें अपने ग्रुप के लिए हम की भावना होगा, प्यार से प्यार, दुलार, सम्मोहन, रिस्पेक्ट, सब की भावना अंतः समूह में होता है। जबकि हमें ग्रुप वाला में जो आउट ग्रुप के होगा उसमें जो है इस प्रकार से औपचारिक अनौपचारिक संगठित नहीं होता है। इसमें जो होता है वह इन ग्रुप वाले का शत्रु के समान होता है और बाह्य समूह में जो है एक दूसरे से उतना हेल मेल जोल नहीं रहता है। ठीक है, चौथा है कार्यात्मक आधार, मतलब कार्यों के आधार पर बांटा गया, जैसे शैक्षणिक, व्यावसायिक, राजनीतिक, बौद्धिक, धार्मिक, आध्यात्मिक, मनोरंजनात्मक, ये सब जो है एक कार्यों के आधार पर अलग अलग समूहों को अलग अलग बांटा गया है। तो ये आपका हो गया कौन सा, कार्यों के आधार पर, समझ गए, चौथा। अब पांचवा है सामाजिक संबंधों के आधार पर कि समाज में अगर डायरेक्ट एक दूसरे से संबंध है तो आपका प्राथमिक समूह, अगर एक दूसरे से डायरेक्ट संबंध नहीं है तो वो मतलब द्वितीयक समूह होता है और वह बड़ा समूह होता है। ठीक है, प्राथमिक समूह जो होता है वह जो है छोटा होता है, उसमें प्रेम भावना और संबंध डायरेक्ट का होता है, जैसे गांव और परिवार का समूह के सदस्यों के लोग। ठीक है ना। जैसे द्वितीयक समूह है औपचारिक है, जैसे देश राष्ट्र एक दूसरे के सब में संबंध रहता है, डायरेक्टली नहीं रहता है, तो यही चीज़ें है द्वितीयक समूह, समझ गए। चलिए अब इसका लक्षण देख लीजिए। आपसे एक और क्वेश्चन पूछेगा कि समाज के लक्षण और विशेषता को बताएं, कैरेक्टरिस्टिक ऑफ Society, समाज के विशेषता। चलिए हम लोग यहाँ पे देखते हैं समाज के कौन कौन से लक्षण हैं। समाज एक अमूर्त होता है, Society is abstract. समाज एक अमूर्त अवधारणा है क्योंकि यह व्यक्तियों का समूह न होकर उसमें पनपने वाले सामाजिक संबंधों का जाल है। ठीक है ना।
समाज एक अमूर्त है, इसका एक लक्षण या विशेषता है कि इसमें जो है समाज एक अमूर्त ये अवधारणा इसलिए है क्योंकि यह व्यक्तियों का एक समूह न होकर इसमें पनपने वाले सामाजिक संबंधों का जाल होता है। जैसे एक समूह, एक परिवार में पांच सदस्य है, इस पांच सदस्यों में कहीं ना कहीं एक दूसरे के बीच कोई ना कोई संबंध होगा, तो यह तो संबंध, यह तो समूह एक बाद में ना है, अब यह समूह कैसे बना है, यह संबंध से ही तो समूह बना है ना। तो यही समाज एक अमूर्त है जिसमें इसके व्यक्तियों के बीच समूह से ज़्यादा इम्पोर्टेंट उसमें पनपने वाले संबंधों का एक जाल होता है, ठीक है। दूसरा है जो समाज होता है उसमें मिलनसार होता है। कैसे? लोगों के मिलनसार भावना कारण ही समाज में सामाजिक समूह एवं समाज की स्थापना होती है एवं लोग इसमें रह सकते हैं। समाज में जो होता है व्यक्ति एक दूसरे से मिल के रहते हैं और इसी कारण मिल के रहते हैं तो एक दूसरे से सामाजिक समूह और समाज का स्थापना हो पाता है, समझ गए। तो यह समाज एक मिलनसार भी होता है, समझ गए। तीसरा है पारस्परिक जागरूकता। समाज में लोगों के बीच में एक दूसरे के प्रति जागरूकता होती है जिससे वह अच्छे अच्छे चीज़ों को जान पाता है, समझ पाता है और एक दूसरे के बीचों में बांट सकता है। तो समाज एक पारस्परिक जागरूकता होता है समाज में, इसका एक विशेषता है। नेक्स्ट है समानता, लाइकनेस। समान, समानता का सिद्धांत समाज के लिए आवश्यक है। समानता समाज निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। जैसे लोग समानता के आधार पर सामाजिक समूहों का निर्माण करते हैं या उससे जुड़ते हैं, ठीक है ना। तो समाज का एक लक्षण समानता है जिसमें लोग जो है अपने सामाजिक समूहों का निर्माण करते हैं और ये जो है समानता समाज के निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता भी है और लोग उससे जुड़ते हैं उसी समानता के हिसाब से, ठीक है। तो ये समानता हो गया। पांचवा देखिएगा भिन्नता। समाज में भिन्नता पाया जाता है। समाज में समानता की तरह जो है भिन्नता भी उसका एक अंग है। प्रत्येक समूह को समानता बनाती है लेकिन भिन्नता उसे बांधती है। जैसे परिवार में भिन्न उम्र, लिंग एवं कार्य के लोग साथ में रहते हैं, ठीक है ना। देखिए समानता क्या करता है, निर्माण करता है समाज का, एक दूसरे को जो है क्या करता है, निर्माण का कार्य करता है, बनाता है। लेकिन जो भिन्नता होता है यह भिन्नता क्या करता है कि एक दूसरे को संबंध को बांधता है, जकड़ के रखता है। जैसे छोटे बड़े सभी एक दूसरे के साथ जो है मिल कर रहते हैं, चाहे उसका कार्य अलग अलग क्यों ना हो, लेकिन सब तो रहते हैं एक ही घर में ना, एक ही परिवार में, ठीक है। तो समानता और भिन्नता भी इसका लक्षण होता है समाज का। सहयोग एवं संघर्ष, जो समाज होता है समाज के लोग एक दूसरे को जो है, एक दूसरे को जो है क्या करते हैं, एक दूसरे को जो है सहयोग के द्वारा समाज में लोगों को एक दूसरे से बांधने का कार्य किया जाता है एवं संघर्ष द्वारा लोग एक दूसरे में अलग होते हैं, ठीक है। संघर्ष एवं सहयोग जो है दोनों एक दूसरे को समाज में देखने को मिलता है, इसका विशेषता है क्योंकि सहयोग के द्वारा लोग एक दूसरे को सहयोग करके आपस में भाईचारा और बांधते हैं एक दूसरे को प्रेम में, लेकिन संघर्ष जैसे ही होने लगता है तो वह एक दूसरे से अलग भी होने लगते हैं, ठीक है।
सातवां यहाँ पे आप लोग देखिएगा परिवर्तनशील, एवर चेंजिंग। समाज धीरे धीरे परिवर्तन होते रहता है, यह लंबे समय तक स्थिर नहीं रहता है। समाज जो होता है वह धीरे धीरे परिवर्तन होता है। जैसे आप लोग पहले देखे होइएगा तो कभी जो है ए, समाज में जो चीज़ पहले देखे होइएगा आज वो चीज़ें बिल्कुल बदल चुका है। तो यही परिवर्तन तो होता है ना कि समाज एक परिवर्तनशील है जो धीरे धीरे बदलते रहता है और यह स्थिर नहीं रहता है। आठवां और आखिरी विशेषता है संस्कृति। प्रत्येक समाज की अपनी अपनी संस्कृति धरोहर है। सांस्कृतिक विविधताएं एक समाज को दूसरे समाज से अलग करता है। अब जैसे आप लोग को पता है संस्कृति क्या करता है कि व्यक्ति को उसके जो है बताता है कि आप किस समाज में रह रहे हैं और सभी समाज का अपना अलग-अलग संस्कृति होता है और संस्कृति एक धरोहर होता है जो व्यक्ति अपना सभी संस्कृति को बचाना चाहता है, समझ गए ना। और यही संस्कृति एक दूसरे समाज को अलग भी करता है, बनाता है, विविधता बताता है। सभी समाज में अलग-अलग विविधता पाया जाता है, समझ गए ना। तो ये संस्कृति आपका आठवां पॉइंट जो कि समाज के लक्षण हो गया, ठीक है। तो आप लोग क्या याद रखेंगे समाज के लक्षण में संस्कृति, समाज के लक्षण या विशेषता में संस्कृति, परिवर्तनशील, सहयोग एवं संघर्ष, भिन्नता, समानता, ठीक है ना, पारस्परिक जागरूकता, मिलनसार, समाज एक अमूर्त है। ये विशेषता इसका या लक्षण कहिए पाया जाता है समाज में, ठीक है। चलिए मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक आप इसको देखिए, प्यार आशीर्वाद दीजिए और खुद को जो है आगे बढ़ाइए और अच्छे से इसको कंप्लीट कर लीजिए। तीनों जो क्वेश्चन कराए हैं बहुत ज़्यादा वी वी आई क्वेश्चन है, समझ गए। हमें लगता है इस तीनों में से एक क्वेश्चन 10 नंबर में आएगा। ओके।
सोशियोलॉजी का परिभाषा देना है समाजशास्त्र का, और इसके महत्व को बताना है कि भाई सोशियोलॉजी का महत्व क्या है, इस चीज़ को बताना है, ठीक है। और समाजशास्त्र का नर्सिंग महत्व क्या होता है, यानी एक नर्स के लिए नर्सिंग में समाजशास्त्र का क्या महत्व है, इस महत्व को जो है अपना बनाना है। तो एक क्वेश्चन नर्सिंग का महत्व हो गया, समाजशास्त्र में नर्सिंग का महत्व, यानी नर्सिंग में समाजशास्त्र क्यों पढ़ते हैं, इसका महत्व बताना है। और एक प्रश्न हो गया समाजशास्त्र की परिभाषा, इसके प्रकृति और इसके महत्व, ठीक है। तो चलिए हम लोग देखते हैं, एक एक करके समझते हैं। यहाँ पे देख लीजिए, डिफाइन सोशियोलॉजी, ठीक है, write importance of study of sociology in nursing, मतलब इम्पोर्टेंस बताना है सोशियोलॉजी अध्ययन का नर्सिंग में, ठीक है। चलिए हम लोग देखते हैं। सबसे पहले समाजशास्त्र की परिभाषा। देखिए, एक है आपका यहाँ पे समाज, दूसरा है आपका शास्त्र, ठीक है, समाजशास्त्र। शास्त्र क्या होता है? शास्त्र होता है किसी भी चीज़ का अध्ययन, ठीक है, अध्ययन, अध्ययन को ही शास्त्र बोलते हैं, अध्ययन करना ही शास्त्री होता है। तो समाज के बारे में, ठीक है, समाज के बारे में व्यवस्थित ढंग से, क्रमबद्ध तरीका से, ठीक है, अध्ययन करना ही जो है समाजशास्त्र कहलाता है, ठीक है। तो सामाजिक संबंधों का व्यवस्थित और क्रमबद्ध तरीके से, यानी सिस्टमेटिक तरीके से अध्ययन करने के तरीका ही जो विज्ञान है वह समाजशास्त्र कहलाता है। जाहिर सी बात है, समाजशास्त्र, समाज के बारे में शास्त्र, यानी समाज के बारे में जो है अध्ययन करना व्यवस्थित तरीके से, क्रमबद्ध तरीके से ही समाजशास्त्र कहलाता है। ओके, हिंसबर्ग के अनुसार समाजशास्त्र मानवीय अंतःक्रियाओं एवं अंतः संबंधों और उनकी दशाओं एवं परिणामों का अध्ययन है। हिंसबर्ग के अनुसार समाजशास्त्र मानवीय मतलब मनुष्य के अंतःक्रिया और उसके अंदर के संबंध और उनकी दशाओं एवं परिणामों का अध्ययन है। ठीक है, अगर ये चीज़ें नहीं आता है तो इसको भी गोली मारिए, छोड़िए इसको। एक आए मैकाबेयर और पेज के अनुसार आप लोग समझे होंगे। मैकाबेयर समाजशास्त्र का विषय सामाजिक संबंध एवं संबंधों का वह जाल है जिसे हम समाज कहते हैं। मैकाबेयर ने सीधा बताया कि भाई समाज वो होता है जो सामाजिक संबंधों का एक जाल हो। समाज उसे कहते हैं जो संबंधों का जाल हो और उस संबंधों का जाल को हम क्रमबद्ध और व्यवस्थित तरीके से जहां अध्ययन करते हैं उसी को समाजशास्त्र कहते हैं। ठीक है, समाज क्या होता है? समाज संबंधों का जाल है, यह किसने कहा? मैकाबेयर। और उस संबंधों को अगर हम सिस्टमेटिक व्यवस्थित तरीके से अध्ययन करते हैं तो वही तो शास्त्र हो जाएगा, समाजशास्त्र। बातें को समझ गए। चलिए ये हो गया। यहाँ पे देख लीजिए इंग्लिश है और यहाँ पे हिंदी है, यहाँ भी इंग्लिश है ऊपर का। अब आता है कि भाई आपको जानना चाहिए, लिखना पड़ेगा वहाँ पे कि समाजशास्त्र की ओरिजिन यानी उत्पत्ति किधर से हुई, कहाँ से हुई, कब हुई। समाजशास्त्र का जन्म 19वीं शताब्दी में, अभी हम लोग किस कईवीं शताब्दी में हैं, ये चल रहा है 2024, लेकिन हम लोग जो है पूरे इसको 21वीं सदी मानकर चलते हैं। ठीक है, अभी हम लोग उन्नीस सौ अंठानवे, उन्नीस सौ निन्यानवे, उन्नीस सौ बिरानवे ये सब बीसवीं सदी में था, लेकिन जैसे ही 2000 पार आ गया यह इक्कीसवीं सदी हो गया। तो 19वीं सदी का मतलब कहीं ना कहीं यह 1800 समथिंग होगा, तो यह 19वीं सदी है। ठीक है, तो समाजशास्त्र का जन्म 19वीं शताब्दी में हुआ, ध्यान रखिएगा। समूह के क्रियाकलापों में भाग लेने तथा उनकी समस्याओं को सुलझाने के प्रयास से समाजशास्त्र उत्पत्ति हुई। समूह कहा जाए तो 2 4 5 10 लोगों के अगर बीच कोई काम करना है, उस काम में कैसे भाग लेना है, उनके बीच के क्या-क्या समस्या है, इन समस्याओं को सुलझाने के प्रयास से समाजशास्त्र की उत्पत्ति 19वीं शताब्दी में हुई। इससे पहले लोगों को ये पता नहीं था कि 20-50 लोगों के बीच जो है कैसे समस्या को सुलझाना है, कैसे काम जो है 20-50 लोग एक साथ कैसे कामों में भाग ले, इन सब चीज़ों के बारे में नॉलेज नहीं था, क्योंकि उस समय समूह के बारे में पता ही नहीं था, और समूह भी जो है समाजशास्त्र का ही एक भाग है। ठीक है, तो ये चीज़ें हैं। 19वीं शताब्दी के प्रारंभ में फ्रांस के विचारक अगस्ट काम्टे, आप लोग नाम सुने होंगे कि अगस्ट काम्टे ने समाजशास्त्र का नाम सर्वप्रथम सामाजिक भौतिकी सोशल फिजिक्स रखा था, रखा तथा अठारह सौ उनचालीस में नाम बदलकर समाजशास्त्र रखा। जब इन्होंने समाजशास्त्र लाया तो उस समय समाजशास्त्र को सामाजिक भौतिकी इन्होंने कहा था 19वीं शताब्दी के जब प्रारंभ में इन्होंने समाजशास्त्र लाया तो, लेकिन अठारह सौ उनचालीस में इन्होंने जो है भौतिकी शास्त्र, सामाजिक भौतिकी का नाम बदलकर इन्होंने प्योर समाजशास्त्र रखा। तो ये हो गया इसका उत्पत्ति, बात समझ गए। इसी कारण से इन्हें समाजशास्त्र का जनक माना जाता है। तो अगस्ट काम्टे को समाजशास्त्र का जनक भी माना जाता है।
समाजशास्त्र को एक विषय के रूप में विकसित करने का श्रेय दुर्खिम, स्पेंसर तथा मैक्स वेबर आदि विद्वानों को जाता है, ठीक है। अब समाजशास्त्र के बारे में बता दिया कौन, अगस्ट काम्ते ने, ठीक है, नामकरण कर दिया, क्यों आया ये भी इन्होंने कर दिया। लेकिन आगे चल के समाजशास्त्र को एक सब्जेक्ट के रूप में विकसित करने का जो श्रेय जाता है वह श्रेय दुर्खिम को, स्पेंसर को तथा मैक्स वेबर विद्वानों को जाता है, जिन्होंने एक सब्जेक्ट के रूप में इन्हें प्रस्तुत किया। तो ये हो गया इसका ओरिजिन ऑफ सोशियोलॉजी, यानी समाजशास्त्र का उत्पत्ति कैसे कैसे हुई, ठीक है। ये समझ गए। यहाँ पे इंग्लिश इसका दिया गया है, आप इंग्लिश वाले पीडीएफ तो मिल ही जाता है, टेंशन नहीं लेना है। अब आता है समाजशास्त्र की नेचर कैसी होनी चाहिए, या फिर नेचर कैसी होती है, या फिर इसका विशेषता। विशेषता या प्रकृति वही होता है। समाजशास्त्र की आपसे विशेषता पूछ दे या प्रकृति पूछ दे, दोनों ही चीज़ें हैं। चलिए हम बातें करते हैं। समाजशास्त्र एक सामाजिक विज्ञान है, न कि प्राकृतिक ज्ञान। सबसे पहले इसकी विशेषता यह है कि समाजशास्त्र एक नेचुरल विज्ञान नहीं है, यह एक सामाजिक विज्ञान है। समाज में होने वाले घटनाओं को, समाज में होने वाले सामाजिक संबंध के जालों को, इन सब के बारे में अध्ययन कराता है, न कि यह प्रकृति के बारे में अध्ययन कराता है। तो समाजशास्त्र का पहला है कि यह सामाजिक विज्ञान है, न कि प्राकृतिक विज्ञान। ओके, समाजशास्त्र एक निरपेक्ष विज्ञान है, न कि आदर्शात्मक विज्ञान। समाजशास्त्र एक निरपेक्ष विज्ञान है, नहीं कि आदर्शता आदर्शात्मक विज्ञान है। इस चीज़ को भी ध्यान में रखिएगा। समाजशास्त्र अपेक्षाकृत एक अमूर्त विज्ञान है, न कि मूर्त विज्ञान। तो इन सब चीज़ों को ध्यान में रखिएगा। यह नेचर भी है और इसका करेक्टर भी है, दोनों है, याद रखिएगा, ठीक है। समाजशास्त्र एक समान विज्ञान है, न कि विशेष विज्ञान। तो समाजशास्त्र न यह एक निरपेक्ष विज्ञान है, न यह एक अमूर्त विज्ञान है, और न ही यह एक जो है आपके, सॉरी ध्यान दीजिएगा यहाँ पे, निरपेक्ष विज्ञान है लेकिन आदर्शात्मक विज्ञान नहीं है। अमूर्त विज्ञान है लेकिन मूर्त विज्ञान नहीं है। समान विज्ञान यह है लेकिन विशेष विज्ञान नहीं है। तो ये सब इसका विशेष, और यह सामाजिक विज्ञान है ना कि प्राकृतिक विज्ञान। तो आपसे इसका विशेषता पूछे या फिर प्रकृति पूछे, बता दीजिएगा। एक दो बार पढ़ना ही पड़ेगा, बिना पढ़े हुए कुछ नहीं होता मेरे डियर। मैं इतना बोलता हूँ, दो मिनट तीन मिनट वीडियो आप लोग देखते हैं, लेकिन मेरा जो कर्तव्य है वो तो हम पिछले तीन साल से कर रहे हैं। लेकिन पिछले तीन साल से ही हम देख रहे हैं कि स्टूडेंट जो है पढ़ने वाले बहुत कम है, बहुत कम है। मैं अभी वीडियो बनाता हूँ तो स्टूडेंट जो है दो मिनट तीन मिनट से ज़्यादा नहीं देखता है एवरेज। जबकि अगर सब लोग अगर अच्छे से पढ़ते, एक तो एक तो पढ़ने वाले की संख्या कम है, ठीक है, पढ़ने वाले की संख्या कम है, ऊपर से जो पढ़ते हैं वो भी पूरा नहीं पढ़ पाते हैं। कुछ ही लोग होंगे जो पूरा देखते होंगे, जिसके कारण दो से तीन मिनट जो है एवरेज जाता है। अब सोचिए ना खुद, बीस मिनट पच्चीस मिनट तीस मिनट का वीडियो है, उसमें से दो से तीन मिनट लोग देख रहा है, मतलब क्या देख रहा होगा, कुछ नहीं।
बाकी मेरा जो कर्तव्य है हम करते रहते हैं और करते रहेंगे। समाजशास्त्र के अध्ययन का महत्व बताना है नर्सिंग के लिए आपका जो है समाजशास्त्र का महत्व क्या है, यहाँ पे देख लीजिए। देखिए ऊपर आप लोग देख लिए, नेचर देख लिए। अब यहाँ पे समाजशास्त्र का अध्ययन हम क्यों करते हैं इस चीज़ के बारे में समझ लीजिए थोड़ा सा, ठीक है। समाज, भारतीय समाज की समस्याओं, जातिवाद, भाषावाद, संप्रदायवाद आदि समस्याओं को व्यवस्थित तरीके से सुलझाने हेतु समरूपताओं का समाजीय शास्त्र अध्ययन आवश्यक है। आप चाहते हैं कि हमारे साम-, समाज में हो रहे अनेक घटनाएं, अनेक समस्या, अनेक चीज़ों को अगर व्यवस्थित तरीके से आप सुलझाना चाहते हैं कि किसका क्या सोल्यूशन होगा, तो उसके लिए समाजशास्त्र का अध्ययन आवश्यक है, इसीलिए महत्व है इसका। इससे सामाजिक गतिशीलता के बारे में जानकारी मिलती है। समाजशास्त्र से समाज के गतिशीलता के बारे में आपको जानकारी मिलेगी, ठीक है। आगे है, इसमें भारतीय समाज की अन्य समाजों से तुलना करना संभव है। आप समाजशास्त्र के बारे में अध्ययन करके एक समाज को दूसरे समाज से तुलना कर सकते हैं और यह देख सकते हैं कि किन समाज में किस चीज़ का अभाव है, किस चीज़ का समस्या है, उसको कैसे दूर किया जा सकता है। तो भारतीय समाज अन्य समाजों से तुलना करना संभव होगा समाजशास्त्र के अध्ययन से, इसीलिए समाजशास्त्र का महत्व है सब, ठीक है, ध्यान रखिएगा। ज़्यादा महत्व आपको बताते नहीं, ज़्यादा लोड नहीं दे रहे हैं। अब आता है नर्सिंग में समाजशास्त्र का क्या महत्व है। अब चूँकि नर्सिंग है तो इस नर्सिंग के क्षेत्र में भाई नर्सिंग में नर्सिंग का जरूरी है, बॉडी स्ट्रक्चर, बॉडी पार्ट के बारे में पढ़ना, ये समाज के बारे में क्यों पढ़ना, समाजशास्त्र के बारे में क्यों दे दिया गया, साइकोलॉजी है तो ठीक है मन के बारे में पढ़ना है, लेकिन यहाँ पे साइकोलॉजी क्यों दे दी है, सोशियोलॉजी क्यों दे दिया है। तो नर्स को भी समाजशास्त्र के महत्व को जानना चाहिए कि आखिर समाज में क्या-क्या चीज़ कैसे होता है और किन-किन चीज़ों को ध्यान में रखना चाहिए। यानी समाज के बारे में नॉलेज, चूँकि व्यक्ति जो होते हैं समाज में ही रहते हैं, ठीक है, तो वह किस परिवेश से आते हैं, उनका कैसा आर्थिक स्थिति है, क्या है, तो इसके लिए समाजशास्त्र का नॉलेज होना जरूरी है। तो नर्सिंग में समाजशास्त्र का महत्व किस लिए है, चलिए आज हम लोग देखते हैं। समाजशास्त्र समाज समुदाय की एक लोगों में आपसी अंतरक्रिया का शास्त्र है। देखिए जाल, संबंधों का जाल, और संबंध मतलब क्या होता है कि आपस में सब लोग मिलकर रहते हैं, ठीक है, वही समाज होता है। तो समाजशास्त्र समाज समुदाय, समाज समुदाय एक लोगों में आपस अंतरक्रिया का शास्त्र है। समाजशास्त्र जो है समाज या समुदाय के लोगों को आपसी अंतरक्रिया का शास्त्र है। वही नर्सिंग वह प्रोफेशन है जो बीमार व्यक्तियों, परिवार व समुदाय को स्वस्थ रहने में सहायता करता है। जाहिर सी बात है नर्सिंग व्यवसाय, नर्सिंग प्रोफेशन वो है जो बीमार व्यक्तियों, परिवार और समुदाय को स्वस्थ रहने में सहायता करता है। बातों को समझ रहे हैं? तो यही चीज़ें होता है समाजशास्त्र में। जो भी व्यक्ति समाज में रह रहे हैं, जो भी लोग, उनके आपस में क्या अंतरक्रिया है उसका ही शास्त्र है। और उसमें नर्सिंग प्रोफेशन जो व्यक्तियों को, परिवारों को, समुदायों को स्वस्थ रखने में मदद करता है। तो ये कब पता चलेगा? जब आप समाज के बारे में अध्ययन करेंगे तभी पता चलेगा ना, वहाँ के परिवार के बारे में, वहाँ समुदाय के बारे में, वहाँ लोगों के बारे में, उनके स्थिति के बारे में। जब आप समाज के बारे में जानेंगे तभी तो पता चलेगा ना।
समाजशास्त्र का नर्सिंग व्यवसाय में निम्न महत्व है, चलिए हम लोग देखते हैं। यह क्वेश्चन आपसे डायरेक्ट पाँच नंबर में भी पूछा जा सकता है कि नर्सिंग के लिए समाजशास्त्र का महत्व बताएं, ठीक है। चलिए देखते हैं। समाजशास्त्र में नर्सेज को समाज, सामाजिक अंतरक्रियाओं को समझने में मदद मिलती है। मतलब समाजशास्त्र के जरिए जो नर्स होती है वह पढ़ाई करती है और उसको समाज और सामाजिक सोशल इंटरेक्शन के बारे में समझने में मदद मिलती है, ठीक है, यानी वहाँ के परिवेश के बारे में समझने में मदद मिलता है। समाजशास्त्र से नर्स को अपने विभिन्न सामाजिक पृष्ठभूमि के मरीजों से कम्युनिकेशन में मदद मिलती है। समाजशास्त्र के नॉलेज होने से नर्स को उसके आसपास के जो विभिन्न सामाजिक पृष्ठभूमि के लोग हैं उनसे कम्युनिकेशन में मदद मिलती है, ठीक है, यानी डायरेक्ट इंटरेक्ट हो सकती है वह अपने समाज के लोगों से, ठीक है। समाजशास्त्र में जेंडर इशूज, सामाजिक वर्ग, सामाजिक असमानता व उसके स्वास्थ्य पर प्रभाव समझने में मदद करता है। समाजशास्त्र बताता है कि हमारे समाज में क्या समस्या है, जैसे जेंडर इशू, सामाजिक वर्ग, सामाजिक असमानता व इसके स्वास्थ्य पर क्या प्रभाव पड़ते हैं, इसके बारे में समाजशास्त्र बताता है और नर्स समझती है। समाजशास्त्र से सामाजिक नीतियों के समाज पर प्रभाव के जानने में सहायता मिलती है। समाजशास्त्र के पढ़ने से समाज में क्या नीति है, नियम है, उसको समाज पर क्या प्रभाव पड़ रहा है, इसको समझने में भी मदद मिलता है। बातें को समझ रहे हैं। समाजशास्त्र के अध्ययन से नर्सेज को सामाजिक समस्या जानने व उसके स्वास्थ्य पर दुष्प्रभाव समझने में मदद मिलती है। समाजशास्त्र से नर्सेज सामाजिक समस्या को तो समझेंगे ही समझेंगी, साथ ही वो सामाजिक समस्या का स्वास्थ्य पर क्या दुष्प्रभाव पड़ता है इसको भी समझने में नर्स को सहायता होता है। आगे है, समाजशास्त्र से नर्स को मरीज के सामाजिक संस्कृति, जीवन व उपचार में उसकी भूमिका जानने में मदद मिलती है, ठीक है। समाजशास्त्र से नर्स को मरीज के सामाजिक संस्कृति, मतलब उसके समाज में उसका जो है कल्चर क्या है, संस्कृति जीवन कैसा है, उपचार में उसका कल्चर कैसे उसको जो है मदद कर सकता है, इसको जो है नर्स जो है समझती है और इसलिए समाजशास्त्र जरूरी है। समाजशास्त्र के प्रयोग से नर्स सामाजिक रिसर्च कार्य सीखती है, समाज में होने वाले खोज के बारे में सीखती है, जैसे साक्षात्कार करना, स्टैटिक्स लेना, थ्योरी विकसित करना, ठीक है। तो समाजशास्त्र के प्रयोग से नर्स रिसर्च कार्य भी सीखती है, जैसे इंटरव्यू करना, स्टैटिक्स लेना, थ्योरी विकसित करना, ओके। आठवां है, समाजशास्त्र नर्सिंग प्रोफेशनल को स्वास्थ्य शिक्षा प्रदान करने में सहायता प्रदान करती है। समाजशास्त्र जो है नर्सिंग प्रोफेशनल को स्वास्थ्य शिक्षा प्रदान करने में मदद करती है, ठीक है। नौवां है, मरीज के सामाजिक वातावरण में बदलाव कर रोगियों के उपचार में इसका प्रयोग किया जा सकता है। मरीज के उसके सामाजिक, अगर नर्स को समाज के बारे में अच्छे से नॉलेज है तो मरीज को उसके सामाजिक वातावरण में बदलाव करके रोगी को उपचार करने में इसका प्रयोग किया जा सकता है, ठीक है।
आखिरी है और दसवां है, समाजशास्त्रीय जानकारी से नर्स स्वयं परिवार समाज में एडजस्ट करना सीखती है, ठीक है। तो अगर नर्स को ये पता है कि समाज में हमें कैसे खुद को ढालना है, कैसे एडजस्ट करना है, परिवार के साथ कैसे मिलकर रहना है, तो नर्स जो है समाजशास्त्र के जानकारी लेकर इन सब चीज़ों को एडजस्ट करती है, सीखती है। तो यह जो है आपका दस पॉइंट है, ठीक है। आप इसको खुद भी पढ़ सकते हैं। देखिए, एक नर्स के लिए समाजशास्त्र का क्यों जानना जरूरी है, तो आप इसको खुद भी पॉइंट बना सकते हैं कि नर्स जो है समाज के बारे में जानकारी लेकर मरीजों को ज़्यादा से ज़्यादा उसी को जो है ट्रीटमेंट में जो है मदद करती है, ठीक है। समाज के बारे में पढ़कर जो है महत्व यह है कि वह समाज के बारे में, संस्कृति के बारे में समझने को जो है मौका मिलता है, ठीक है। विभिन्न मरीजों के उसके स्थिति के बारे में जानकारी मिलती है समाजशास्त्र, उसके कल्चर के बारे में जानकारी मिलता है, ठीक है। समाजीय जो है उसके समाज के बारे में जानकारी है तो कौन सा मरीज किस समाज में रहता है उसको उसे सामाजिक बदलाव करके उसको जीवन स्वास्थ्य को बेहतर कर सकते हैं, ठीक है। तो तरह तरह की चीज़ें जो है समाजशास्त्र के लिए किया जा सकता है। तो आप लोग इसको एक दो बार पढ़िएगा तो समझ में आ जाएगा।